नमस्कार, मैं हूँ सृष्टि। द वायर बुलेटिन में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। नजर डालेंगे आज की बड़ी सुर्खियों पर। राफेल कवरेज की वजह से अनिल अंबानी ने द वायर पर किया 6,000 करोड़ रुपए का मानहानि मुकदमा। क्या चुनाव आयोग की मेहरबानी से भाजपा को करोड़ों रुपए का लाभ हुआ? संविधान के सुझावों पर ध्यान नहीं देने से अराजकता तेजी से बढ़ेगी, मुख्य न्यायाधीश। यूएन ने महिलाओं के लिए उनके घर को सबसे खतरनाक जगह बताया। मालदीव सुप्रीम कोर्ट ने पूर्व राष्ट्रपति मोहम्मद नशीद को आतंकवाद के मामले में दोष मुक्त किया। शुरुआत करते हैं आज की खबर से। अनिल अंबानी की कंपनी रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर ने राफेल डील के मामले पर द वायर की ओर से किए गए एक वीडियो शो के कारण मानहानि का मुकदमा दायर किया है। ये मुकदमा जो है वो गुजरात के अहमदाबाद स्थित एक सिविल कोर्ट में दायर किया गया है 23 अगस्त 2018 को। Rafale deal understanding the controversy नाम से एक वीडियो शो जो है वो वायर की ओर से प्रसारित किया गया था। इस मुद्दे पर जो कॉन्वर्सेशन था उस पे, उस पे तीन लोग शामिल थे। वरिष्ठ रक्षा पत्रकार अजय शुक्ला, द वायर के संस्थापक संपादक एम के वेणु और इस शो की एंकरिंग कर रहे थे राष्ट्रीय सुरक्षा जो विश्लेषक हैं हैप्पी मोहन जैकब। और इस शो को जब प्रसारण किया गया उसकी वजह से अनिल अंबानी ने द वायर पर के जो संस्थापक संपादक हैं, फाउंडर एडिटर्स हैं सिद्धार्थ वरदराजन, एम के वेणु, सिद्धार्थ भाटिया, अजय शुक्ला और द वायर के ऑफिस मैनेजर के खिलाफ मुकदमा दायर किया है। हालांकि जो ऑफिस मैनेजर हैं उनका किसी भी तरह से एडिटोरियल कंट्रोल या फिर जो फाइनेंशियल मैटर्स हैं उन पे किसी भी तरह का कोई डिसीजन लेने का उनके पास अधिकार नहीं होता है, लेकिन तब भी ऑफिस मैनेजर पर भी आ, ये मुकदमा दायर किया गया है। आ, आपको बता दें इस मुद्दे जिस मुद्दे पर ये जो शो किया गया था वो पूरी तरह से फैक्ट्स पर आधारित था। जिस तरह के सवाल मोदी सरकार पर इस रफाल विवाद को लेकर उठ रहे हैं उन्हीं पे आधारित था। इसमें आ, सबसे बड़ी चीज़ ये देखने की कोशिश की गई थी कि ये जो रफाल की डील हुई है आ, उसमें आ, कितनी पारदर्शिता है, कितनी ट्रांसपेरेंसी है, ये देखने की कोशिश की गई थी। और आ, ये भी देखने की कोशिश की गई थी कि किस तरह से आखिरी समय पर मोदी सरकार द्वारा राफेल डील में बदलाव कर कर इसे अनिल अंबानी की कंपनी को ये कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया। साथ ही में कि क्या अनिल अंबानी की ये जो रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका ट्रैक रिकॉर्ड चेक किया गया था जब जो फ्रांस की कंपनी है डसॉल्ट एविएशन ने उसे अपना ऑफसेट पार्टनर चुना।
अब रिलायंस ग्रुप और अनिल अंबानी, उनको लगता है कि ये कार्यक्रम पूरी तरह से झूठा है, इसमें किसी तरह से जो भी बातें की गई हैं वो सही नहीं है, गलत हैं और ये बातें उनकी कंपनी, उनके चेयरमैन की जो प्रतिष्ठा है उसको नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से की गई है। और कंपनी ने एक महत्वपूर्ण बात देखें तो इस मानहानि का मुकदमा दायर करने के लिए अहमदाबाद ही कोर्ट चुना है, क्योंकि यहाँ पर जो अधिकतम फीस होती है मानहानि के मुकदमे के लिए वो पचहत्तर हज़ार रुपये है। बाकी जगह ये सुविधा नहीं है। बाकी जगह जो मुकदमा दायर करने की फ़ीस जो होती है वो मानहानि राशि के आधार पर बढ़ती है, यानी कि जितना बड़ा आप मानहानि की राशि होगी उतना ज़्यादा आपकी, उतनी अधिक आपकी मुकदमे की फ़ीस होगी। अगली स्टोरी जो है वो द वायर में आज धीरज मिश्रा की ये स्टोरी छपी हुई है, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण ये सवाल उठाती है ये स्टोरी कि क्या चुनाव आयोग की मेहरबानी की वजह से भाजपा को करोड़ों रुपए का लाभ हो रहा है। आपको बता दें, ये जो विशेष रिपोर्ट है ये इस पूरे घटनाक्रम को बताती है कि किस तरह से चुनाव आयोग में भाजपा की ओर से जो दाखिल की गई इस बार की अनुदान रिपोर्ट है वो क्यों सवालों के घेरों में है। तो जो नियम है वो ये कहता है कि देश में जो सभी राष्ट्रीय स्तर की या राज्य स्तर के जो भी राजनीतिक दल हैं उनको इनकम टैक्स रिटर्न भरने की जो आखिरी तारीख है उससे पहले चुनाव आयोग को ऐसे लोगों के नाम और पता की जानकारी देनी होती है जिन्होंने पार्टी को अनुदान या फिर चंदे के रूप में पैसा दिया है बीस हजार रुपए से ज़्यादा। ये नियम कहता है। और साथ ही में अगर कोई भी पार्टी समय पर ये रिपोर्ट नहीं दे पाती है तो जो जन प्रतिनिधित्व अधिनियम है उन्नीस सौ इक्यावन का, उसके तहत ये बात कही जाती है कि उस पार्टी को टैक्स छूट से वंचित कर दिया जाएगा। लेकिन अब 18 नवंबर की अगर हम बात देखें तो जिसका स्क्रीनशॉट भी द वायर के पास है, आप स्टोरी पे देख सकते हैं कि किस तरह से चुनाव आयोग की वेबसाइट को चेक किया गया था और उस उस समय की जो स्थिति थी वो ये बताती थी कि सात राष्ट्रीय दलों में से जो भाजपा है, भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर सभी ने अपनी अनुदान रिपोर्ट जो है, कंट्रीब्यूशन रिपोर्ट जो है वो समय पर दाखिल कर दी थी। ये अट्ठारह नवंबर की हम बात कर रहे हैं। और साथ ही में जो भाजपा के अलावा 30 राष्ट्रीय स्तर के दलों ने भी इस रिपोर्ट को दाखिल नहीं किया था। इसमें बीजू जनता दल एक प्रमुख पार्टी है। अब चुनाव आयोग ये दावा कर रहा है कि 31 अक्टूबर को, जो कि आयकर रिटर्न भरने की आखिरी तारीख होती है, उसके पहले यानी कि 31 अक्टूबर को चुनाव आयोग का दावा है कि अनुदान रिपोर्ट जो है वो भाजपा ने दाखिल कर दी थी। हालाँकि चुनाव आयोग में दाखिल की गई इन जो रिपोर्ट की जो तारीख दी गई है और जो पूरी प्रक्रिया है, इसको अगर आप गहराई से देखेंगे तो ये दावा बहुत सवालों के घेरों में खड़ा हो जाएगा, क्योंकि 13 नवंबर को 2018 को जो टाइम्स ऑफ इंडिया में जो छपी रिपोर्ट है वो भी इस बात का दावा करती है कि तब तक भाजपा ने चुनाव आयोग में ये रिपोर्ट दाखिल नहीं की थी। तो जो जन प्रतिनिधित्व अधिनियम है उन्नीस सौ इक्यावन का, उसकी धारा 29 सी के मुताबिक जो पार्टी का कोटा कोषाध्यक्ष होता है या फिर कोई और व्यक्ति इनकम टैक्स रिटर्न भरने की जो आखिरी तारीख से पहले जो है वो चुनाव आयोग में पार्टी को मिले अनुदान की कंट्रीब्यूशन की रिपोर्ट को दाखिल करता है, और अगर ऐसा नहीं करता है तो जैसा कि हमने आपको बताया उसको टैक्स छूट नहीं मिलेगी।
और जो इस बार की जो रिटर्न भरने की आखिरी तारीख है वो 31 अक्टूबर थी। बीते 19 नवंबर को भोपाल के एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं अजय दुबे, उन्होंने चुनाव आयोग और मुख्य चुनाव आयुक्त ओपी रावत को ईमेल भेजकर शिकायत की कि भारतीय जनता पार्टी और 30 जो राज्य स्तर की पार्टियाँ हैं उन्होंने ये रिपोर्ट दाखिल नहीं की है, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अजय ने इस संबंध में जब कार्रवाई की मांग की, उसके बाद 20 नवंबर को भोपाल के एनएचडीसी रेस्ट हाउस में अजय दुबे जो हैं वो ओपी रावत से उनकी मुलाकात हुई। उन्होंने वहां पे भी शिकायत पत्र सौंपा। दुबे ने द वायर से बातचीत में ये बताया है कि उस समय चुनाव आयोग ने उनसे कहा था कि भाजपा ने 17 नवंबर के आसपास ये रिपोर्ट दाखिल की है और देरी से जमा करने के कारण जो भी आ, मतलब उनकी पार्टी को उचित कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा, ये ओपी रावत ने कहा था। लेकिन अब हैरानी की बात यह है कि चुनाव आयोग जो है वो अब इस बात का दावा कर रहा है कि भाजपा ने 31 अक्टूबर को ही ये रिपोर्ट दाखिल कर दी थी। और इनका ये कहना है कि अगर ऐसा था तो जब उनकी चुनाव आयोग से बात हुई थी तो उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि 17 नवंबर को भाजपा ने रिपोर्ट दाखिल की है और इसके कारण ये काफ़ी देर है, इसके कारण जो भारतीय जनता पार्टी है उस पर कार्रवाई होगी। अब खास तौर पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जिस दिन इन्होंने शिकायत की थी उसके अगले दिन से ही चुनाव आयोग की जो वेबसाइट है वो डाउन हो रही थी और उसका वो सेक्शन नहीं खुल रहा था जहां पर कंट्रीब्यूशन रिपोर्ट अपलोड किया जाता है। दुबे कहते हैं ये 200 से 250 रुपए करोड़ रुपए की जो गड़बड़ी का मामला दिखाई देता है, पूरा मामला काफ़ी संदेहास्पद लगता है और साथ ही में मेरे द्वारा शिकायत करने के बाद से ही वेबसाइट कैसे डाउन हो गई। बहरहाल 22 नवंबर को अब द वायर ने मुख्य चुनाव आयुक्त ओपी रावत को ईमेल भेजकर ये जानकारी मांगी कि आखिर भारतीय जनता पार्टी ने ये अनुदान रिपोर्ट कब दाखिल की और और अगर नहीं समय पर दाखिल की है तो उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी। हालाँकि ओपी रावत ने द वायर के ईमेल का कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन अचानक से अगले दिन यानी कि 23 नवंबर को जो वेबसाइट है उस पर भाजपा की अनुदान रिपोर्ट दिखने लगी। 19 नवंबर से पहले तक चुनाव आयोग की वेबसाइट पर दिख रहा था कि तृणमूल कांग्रेस और माकपा ने भी अपनी रिपोर्ट दाखिल कर दी है, लेकिन अभी का अपडेट हम आपको ये बता रहे हैं कि आयोग ने इन दोनों पार्टियों की जो रिपोर्ट है वो अपनी वेबसाइट से हटा ली है। इस रिपोर्ट को जब हम आपको बता रहे हैं तब तक वेबसाइट पर सिर्फ पाँच दलों की ही रिपोर्ट दिख रही है। द वायर के पास उन दो पार्टियों की भी रिपोर्ट की कॉपी है जिसे चुनाव आयोग ने वेबसाइट से हटा लिया है। अब सवाल ये उठता है कि अगर पहले वेबसाइट पर इन दो पार्टियों की अनुदान रिपोर्ट थी, दिख रही थी कॉपी, तो अचानक से इसे क्यों हटा लिया गया? खास तौर पे एक और बात ध्यान देने वाली है कि भाजपा और अन्य पार्टियों की जो अनुदान रिपोर्ट है उसके पहले पेज में भी काफी अंतर है। इस बार भाजपा को छोड़कर अगर आप देखें तो सभी पार्टियों ने मतलब सभी पार्टियों के लिए एक प्रक्रिया होती है जिसको फॉलो करते हुए अनुदान रिपोर्ट उनकी स्वीकार की गई है, लेकिन भाजपा के द्वारा जो दाखिल की गई रिपोर्ट है उसमें रिसीविंग लेटर पर ना तो are and I section का ठप्पा है, ना ही अंडर सेक्रेटरी का हस्ताक्षर है। ऐसा प्रतीत होता है कि सीधे चुनाव आयोग के जो डीजी डीजी एक्सपेंडिचर विभाग में ये भेजा गया है और वहां के डायरेक्टर ने इस पे साइन किए हैं।
हस्ताक्षर की तारीख को भी एक बार लिखकर उसके ऊपर ओवरराइट किया गया है। इससे पहले आपको बता दें कि चुनाव आयोग की वेबसाइट पर भाजपा की अनुदान रिपोर्ट से संबंधित जो तारीख है उसमें भी काफ़ी कॉन्ट्रडिक्शन दिखाई दे रहा है। आयोग की वेबसाइट पर लिखा है कि भाजपा ने 27 जुलाई को ये रिपोर्ट फाइल की है। भाजपा की रिपोर्ट में लिखा है 31 अक्टूबर को 2018 को ये तारीख लिखी गई है। डेट भी कॉन्ट्रडिक्शन है, जो प्रक्रिया दिख रही है उसमें भी काफ़ी कॉन्ट्रडिक्शन है। जो स्क्रीनशॉट हम आपको दिखा रहे हैं, तब तक भाजपा की रिपोर्ट दिख नहीं रही थी, वेबसाइट भी डाउन हो रही है। तो ये जो पूरे घटनाक्रम है ये पूरी तरह से चुनाव आयोग की निष्पक्षता पे भी कई सवाल खड़े कर देता है। बहरहाल आयोग ने ये नहीं बताया है कि आखिर किस तारीख को भाजपा ने ये अनुदान रिपोर्ट जो है वो सबमिट की है। लिखा है मंगलवार तीन बजकर बाईस मिनट पर सबमिट किया है, तारीख नहीं लिखी है। तो काफ़ी गड़बड़ियां दिखाई दे रही हैं इस पे। और आपको ये भी बता दें, आयोग अब तक ये भी नहीं जोड़ पाया है कि आखिर भाजपा को कुल कितना अनुदान मिला। तो आयोग का अगर जो दावा है कि इकतीस अक्टूबर को सबमिट कर दिया गया है या फिर जैसा लिखा हुआ है सत्ताईस जुलाई को सबमिट कर दिया गया है, जिस तारीख को भी सबमिट किया गया है, लेकिन तब से लेकर अब तक, अब 27 नवंबर आ गई है, काफ़ी दिन बीत चुके हैं, आखिर क्यों नहीं जोड़ पाया है चुनाव आयोग कि भाजपा को अब तक कितना चंदा मिला है। बाकी पार्टियों का जो ये चंदा है उसे जोड़कर जो फंड है वो वेबसाइट पर डाल दिया गया है। अब अगली खबर की अगर हम ओर चलें तो भारत के मुख्य मुख्य न्यायाधीश जो हैं, सीजेआई जो हैं रंजन गोगोई, उन्होंने एक बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा है कि संविधान के जो सुझाव हैं उन पर ध्यान देना हमारे सर्वश्रेष्ठ हित में होना चाहिए और ऐसा नहीं करने से जो अराजकता है वो तेज़ी से बढ़ेगी। तो संविधान दिवस यानी कि 26 नवंबर को आयोजित एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि संविधान जो है, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, वो हाशिए पे पड़े लोगों के साथ ही बहुमत के विवेक की भी आवाज़ है और ये अनिश्चितता तथा संकट के वक्त में एक मार्गदर्शक के रूप में अपनी भूमिका निभाता है। उन्होंने ये भी कहा कि जो कॉन्स्टिट्यूशन की बातों पर ध्यान देना हमारे सबसे ज़्यादा हित में है, अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमारा जो घमंड है वो तेज़ी से अव्यवस्था में तब्दील हो जाएगा। अगली खबर की अगर हम ओर चलें तो यूनाइटेड नेशंस संयुक्त राष्ट्र ने महिलाओं के लिए उनके घर को सबसे खतरनाक जगह बताया है। मादक पदार्थ एवं अपराध पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालय की ओर से जो प्रकाशित नए अनुसंधान के अनुसार पिछले साल दुनिया भर में करीब सत्तासी हजार महिलाएं मारी गईं और उनमें से पचास हजार यानी कि अट्ठावन प्रतिशत की मौत उनके करीबी साथी या परिवार के सदस्यों के हाथों हुई। तो एक तरह से जो घर है वो सबसे खतरनाक जगह महिलाओं के लिए बताई गई है और इसके अनुसार ये जो आंकड़े हैं उनके अनुसार अगर हम देखें तो हर घंटे करीब छः महिलाएं जो हैं वो किसी परिचित के हाथों मारी गई हैं।
उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर 2013 तक के अगर हम आंकड़े देखें तो भारत में आ, साल 2016 में महिला हत्या दर 2.8 यानी कि प्रतिशत थी और जो कि केन्या और तंजानिया, जॉर्डन और तजाकिस्तान से ज़्यादा है। इसके अलावा भारत में पंद्रह से उनचास वर्ष की तैंतीस प्रतिशत महिलाएँ और लड़कियों ने तथा पिछले साल अगर आप देखें तो लगभग 18 प्रतिशत महिलाएँ ऐसी हैं जिन्होंने अपने जीवन में कम से कम एक बार जो शारीरिक हिंसा है उसका सामना किया है। भारत में दहेज से संबंधित जो होने वाली मौत के मामले हमेशा एक तरह से चिंता का विषय बने हुए हैं। अध्ययन में ये भी कहा गया है कि राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो से प्राप्त आंकड़ों से ये पता चलता है कि दहेज से संबंधित हत्या के मामले महिलाओं की हत्या के सभी मामलों के 40 से लेकर 50 प्रतिशत तक हैं और इसमें 1999 से 2016 के दौरान एक तरह की स्थिर प्रवृत्ति भी देखी गई है। आखिरी खबर की अगर हम ओर चले तो मालदीव की पहली लोकतांत्रिक सरकार के मुखिया रहे मोहम्मद नशीद को आतंकवाद के एक मामले में दोषमुक्त कर दिया गया है। पूर्व राष्ट्रपति के जो वकील हैं हिसान हुसैन, उन्होंने इस फैसले पर कहा मीडिया से कि मोहम्मद नशीद के खिलाफ पिछली सरकार में जिस तरह की सुनवाई हुई वो राजनीति से प्रेरित है और ये बहुत दुख की बात है कि किस तरह से एक निर्दोष व्यक्ति को एक साल जेल में और 35 महीने निर्वासन में काटने पड़े और उसे राजनीतिक पद से भी रोका गया। तो साल 2008 में मालदीव में हुए जो पहले बहुदलीय चुनाव में मोहम्मद नशीद को राष्ट्रपति के तौर पर चुना गया था, इसके बाद 2013 में अब्दुल यामीन राष्ट्रपति बने थे। आपको बता दें 2012 में राष्ट्रपति रहते हुए एक वरिष्ठ न्यायाधीश को गिरफ्तार करने का आदेश देने के कारण आतंकवाद का दोषी ठहराते हुए नशीद को 2015 में 13 महीने की 13 साल की जो जेल है की सजा सुनाई गई थी। आ, दुनिया भर में इस सज़ा का काफ़ी विरोध हुआ था, कहा जा रहा था इसके लिए जो पूरी प्रक्रिया का आ, सुनवाई के दौरान जिन प्रक्रियाओं का पालन होना था वो नहीं हुआ है। तब संयुक्त राष्ट्र ने भी इस मामले को पूरी तरह से राजनीति से प्रेरित बताया था, लेकिन अब्दुल्ला यामीन ने इस विरोध को दरकिनार रखते हुए अप, इन, मतलब नशीद को और उनके जो कई राजनीतिक प्रतिद्वंद हैं, उन प्रतिद्वंदी हैं, उनको भी जेल में डलवा दिया था। इसके कुछ महीने बाद नशीद को उपचार के लिए ब्रिटेन भेजा गया। उसके बाद वो काफ़ी समय तक निर्वासन में रहे। पिछले करीब एक साल से पूर्व राष्ट्रपति नशीद श्रीलंका में थे। इस दौरान मालदीव की अदालत ने उन्हें भगोड़ा भी घोषित कर दिया। बीते तेईस सितंबर को मालदीव के आम चुनाव में मोहम्मद नशीद की पार्टी की जीत के बाद उन्होंने अपनी स्वदेश वापस की घोषणा की थी और बीते एक नवंबर के बाद वे मालदीव में लौटे। बहरहाल इन सारी खबरों को जाके आप द वायर की अंग्रेजी, हिंदी और उर्दू वेबसाइट्स पे पढ़ सकते हैं। इसी के साथ मैं सृष्टि द वायर बुलेटिन में आज इतना ही।
द वायर के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।